हलो माई डियर फ्रेंट्स कैसे आप लोग मेलकम माई नीव चैनल आज मैं आप लोगों के लिए ब्रेड मलाई की रेसीपी लेकर आए जो दिखने में जित्ती ज्यादा लाव जौब दिखने में तहीं ज्यादा टेश्टी है तो हम बिना टाइम वेस्ट किये इसे हम बनाना करते हैं सबसे पहले हम यहां पर एक पैन लेंगे पैने मैंने एक कब दूद लिया यह एक दूद 500 गराम के वरोपर है और यहां पर मने वर्टेबन शक्कर लिया मने आदा चम्मा शक्कर और डाला हुआ है और यहां पर हमें चार से पांच हरी वाली लाई चिलूँगे ताकि इसमें एक भी गुटली एक भी लम्स नहीं होना चाहिए दूद हमारा उधर 102 मिट के लिए हमने पकने के लिए रख दिया है और दूद हमारा काफी अच्छे से पक चुका है काफी ज्यादा ठीक हो चुका है और जो हमने कश्रट पोड़र को गोल बनाकर रखा था उसे हम दीरे दीरे डालेंगे और एक हास से हम इसे दीरे दीरे चलाते जाएंगे उठली या अलम्स इसमें पढ़ सकते हैं इसे हम ज्यादा नहीं पकाएं कि इसे दूद हमारा पहले से अल्रेडी पका हुआ हुआ है तरहें जाएंगे अच्छे से और कापल ज्यादा थीक हो चुका है अब मैंने यहाँ पर गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है और इसे हम ठंडा होने के लिए रख देंगे 102 मिन पर इसे हम पिर किसी बर्दन में निकालकर हम इसे फ्रीज में रख देंगे अच्छे ठंडा होन साटिस कर लेंगे इसे तर के सलेज़ आए जो अब लेला का साहिए जाम अबए करें दो साफ है तर निकाल देना है और चारो तरप से साट अंगा हमका सब्सक्राइब Colombia सेमसे घाटिंग कर सकते हैं और जो हमने यहां पर दूद पका कर रखता है बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो गया है और इसे हमें एक बरतन में टांसवार कर लेंगे कि यहां पर एक मैंने बरतन लेवा उसमें मैं सब निकाल ले रही हूं और इसे निकालने के बाद में इसे मैं थोड़ा देर के लिए 2-3 में के लिए यहां पर मैंने एक टोरी लिया हुआ है और यह मैंने यहां पर मलाई लिया हुआ है यह दूद की मलाई है दूद की मिलाई मैं यहापर वल्टेवन इस्पून ले रही हूँ और इसे मैं एड़ करूंगे मैं मिल्क पॉडर अगर आप लोग के पास यह मिल्क पॉडर ने हो तो आप लोग जो दूद की मिलाई है वल्टेवन इस्पून और ले सकते हैं पर Chromat wrap अपार और नार्मल दूर लिया सकते हैं मीक्स करेंगे इसे तरह रितार के बाद है यह साइट में नहींकμε के बिंगे ओर अच्छामने ब्रेटी के स्लाइफ है हम वहाँ पर आते हैं यह ब्रेट के इस और हमें ब्रेट का स्लाइस उठाना है ऐसे का हम ने जो मलाई का जो स्कुल लेंगे और इसे तरह अच्छे से फ़ला लेंगे इसे पूरी तरीकिंट अच्छे से फ़ला देंगे और इससे फलाने के बाद में हम प्रेट की जूसरी स्लाइज है उसे हम उसके अपपर रग देंगे और थोड़ा अच्य से दबा देंगे और चो पाके के बच्चते हूए प्रेट है हम सारे में ऐसे मलाई लगा कर लेंगे यहां पर मैंने यह भी रेडी कर लिया है और अब बारी आती है इसको कटिंग करने की ब्रेट की है कि इसी हुठा के हम साइट में रखस लेंगे ब्रेट का एक ही स्लाइस लेंगे अब लोग जैसा चाहें आप लोग गोज Tam चैब लोग पसंदो यहां में ड्रेट की कटिंग कर सकते हैं अगर आप लोग tark cah याँ पर मैं एक ब्रेट की चार भाग कर रही हूं ब mighty guy ago क Community ऑप भर लेंगे करने के बाद में एक प्लेट में इसमें देना है उसे हम प्लेट में निकाण लेंगे यह पर मैंने वहीवाला कोटोडली हुआ हुआ जिसमें हमने मलाई का पेस्टे बनाया था है यहां पर हमेंने एक कप नॉर्मल दूट एड़ किया हुगा है अगर आप लोग यहां पर भी चाहिए तो एक टेबल इस्पून आप यहां पर भी शक्कर डाल सकते हैं मैं शक्कर का यूज नहीं कर रही हूँ आप लोग चाहे तो मीठा खाने का सौकी नहीं तो आप लोगे वन डेबल इस्पून शक्कर इसमें एड़ कर सकते हैं और जो हमने ब्रेट के स्लाइज जो कटिंग किया था ट्रियंगल में उसे हमें कैसा उठाएंगे और ऐसा डीप करेंगे और हमें फटाक से उसे उठाना है नहीं तो ज्यादा डीप हो जाएगा तो एकदम सौफ्ट ह जाएंगे फटा फरसे से हम ऐसे डीप करके सब प्लेट में कर लेंगे भीकुल लेके करके हमें इसे निकाल देना है सब ऐसे जल्दी-जल्दी और सारे बिलेट को डीप करने के बाद में अब आधियाती कश्टर पॉडर की जो हमने दूद में मिलाकर रखा हुआ था अच्छा से ठंडा हो गया और इसे हम जो अपने ट्रियंगल के बिलेट के काटके रखे हुए उसके पर हम अच्छा से कोट कर देंगे अच्छा से ड जरूरत नहीं रहती हैं दो से तीन इग्रेडियन से बनके ब्रेड मलाई बनके रेडियो साथर खाने में तो बहुत जादा टेश्टी होते हैं आप लोग इसे बच्चों को दीचे आप लोग के घर महमान आता है आप लोग प्लीज इसे जरूर बनाइए और यह बहुत आज के रेसिपिक कैसी लगी प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताइए अगर आप लोग मेरे चैलल पे पहली बार है तो प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब थैंक यू फर वाचिंग वीडियो बाई